इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. क्लोनेट एफ क्रीम कई दवाओं से मिलकर बना है, जिसका इस्तेमाल विभिन प्रकार के तवचा का संक्रमन के इलाज में किया जाता है. यह संक्रमन पैदा करने वाले माइक्रो औरगनिजम के खिलाफ काम करके इंफ्लेमेशन के लक्षणों जैसे की लालिमा, सूजन और खुजली को कम करता है. क्लोनेट एफ क्रीम केवल बाहरी अंगों के लिए है, और इसे डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार इस्तेमाल किया जाना चाहिए. दवा की पतली परत को साफ और सूखे हाथों से तवचा के केवल प्रभावित शेत्रों पर लगाया जाना चाहिए. दवा लगाने से पहले और बाद में अपने हाथों को धोएं. अगर यह आपकी आँख, नाक, मूह या योनी में चला जाता है, तो पानी से धोलें. लक्षनों में सुधार आने में कुछ सप्ताह तक का समय लग सकता है, तो अपनी दवा को नियमित रूप से लेते रहें. दवा के बहतर असर को सुनिश्चित करने के लिए, इलाज का कोस पूरा किया जाना चाहिए. अगर आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है, या अधिक खराब हो जाती है, तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए. आम तोर पर यह एक सुरक्षित दवा होती है, हाला कि इससे दवा लगाने के स्थान पर जलन, इरिटेशन, खुजली और लालपन जैसी समस्याएं आ सकती हैं. ये साइड इफेक्ट आम तोर पर हलके और आत्मसीमित होते हैं. गंभीर साइड इफेक्ट बहुत ही कम मामलों में होते हैं. अगर आपको कोई अलजी प्रतिक्रिया, चिकते, खुजली, सूजन, सास की कमी, आदिक का अनुभव होता है, आपको डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए. इस दवा का उप्योग करने से पहले, अगर आप उसी बीमारी या अन्य बीमारियों के लिए कोई अन्य दवाएं ले रहे हैं या हाल ही में ले चुके हैं, तो अपने डॉक्टर को बताना महत्वपूर्ण है, गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस दवा का सेवन उचित परामर्ष और सावधानी के साथ करना चाहिए, अगर आपको इस दवा से ग्यात अलजी है, तो आपको इस दवा का इस्तेमाल करने से बचना चाहिए, और इस थिती के बारे में डॉक्टर से परामर्ष करना चाहिए, इलाज के दौरान संक्रमित तवचा वाल करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें जिससे आपको भविश्य में और ऐसी विडियो देखने को मिलती रहें धन्यवाद